आवारा कुट्टों द्वारा काटने के मामले आए दिन सामने आते रहे हफते भर पहले का ही एक वाकिया देखिए 14 साल के एक बच्चे की रेबीस से मौत का मामला सुर्खियों में आया एम्बुलेंस में अपने पिता की गोद में दर्द से करहते इस बच्चे की तस्वीरों ने लोगों को काफी विचलित कर लिया पुलिस से मिली जानकारी के मुताबिक इस बच्चे को करीब दो महीने पहले एक आवारा कुट्टे ने काट लिया डर के मारे इस बच्चे ने अपने माता पिता को एवात नहीं बताई जब उसकी तबियत खराब हुई तो कुटे द्वारा काटने की बात सामने आए तब तक काफी देर हो चुकी थी उसके पिता उसे कई अस्पतालों में ले करके गए लेकिन डॉक्टरों ने कहा कि काफी देर हो चुकी बच्चे को रेबीज हो चुका था और इंफेक्शन इतना फैल चुका था कि उसका इलाज संभव ही नहीं था इस बच्चे ने दम तोड़ दे सोशल मीडिया पर इन तस्वीरों ने लोगों को काफी परेशान करते इस मामले में घाजियाबाद पुलिस ने चार लोगों के खिलाफ केस दर्च कराया पुलिस ने कहा कि वो आवारा कुत्तों को शरण देते हैं आरोप है कि उनमें से ही किसी एक कुत्ते ने बच्चे को काटा हाला कि अभी इस मामले की तफिश चल रही है इसको ले करके तमाम वर्जन भी सामने आ रहे हैं कि कौन सा कुत्ता था किसका था यह सब अभी जाच का विशह है लेकिन आप यह सोचिए कि अगर उस बच्चे ने बता दिया होता है यह तो आप अपने घर में भी अपने बच्चों से बात कीज़ें कि अगर कोई कुत्ता दांत भी गड़ा दे खनोश भी लगा दे तो तुरंत आ करके घर में बताओ क्योंकि यह जो वैक्सीन होती है न रेवीज की अगर यह आपको तुरंत लग जाएगी तो 100% कोई चिंता की बात नहीं है इसकी एफिकेसी जो है वो 100% लेकिन अगर आपको यह वैक्सीन नहीं लगी और अगर समय पर यह डिटेक्ट नहीं हुआ और किसी को रेवीज हो गया तो फिर कोई डॉक्टर आपका इलाज नहीं कर सकता फिर डॉक्टर जो है वो वापस भेज देंगे तो कहां तो एक इंजेक्शन जिससे 100% आप बच सकते हैं और कहां 100% फेटेलिटी याने की जान जाने का खतर आप सोच लिए तो सबसे पहली बात तो अगर कोई कुट्ता कभी दोडा ले या काट ले या खरोच भी लगाए तो रंत जाईए और रेवीज का अपना एक वैक्सीन या इंजेक्शन लगवा लेगा कम से कम आराम रहे लोग्स शनिवार को दिल्ली के पास हापुड में आवारा कुट्तों ने कई लोगों पर हमला बोल गए स्कूल जा रही आठ छात्राएं जख्मी होगों कुछ लोगों को इलाज के लिए दिल्ली तक भेजना पड़ा इससे दो दिन पहले ही उत्तर प्रदेश के अम्रोहा में आवारा कुट्तों से काटने से अलग अलग घटनाओं में छे बच्चे गायल हो गए आवारा कुट्तों द्वारा काटने की ऐसी खबरों को धूमने निकलेंगे तो हर शहर, हर गली, हर महले में आपको इस तरी की खबरें सुनाई देंगी अब सुप्रीम कोर्ट में खबरें पहुंच नहीं तो वह आप सोची सुप्रीम कोर्ट के जो चीफ जस्टिस हैं वो अपना कोई एक पुराना वाक्या बता रहे हैं किसी के साथ जो हुआ ये बड़ी आम बाते हैं और इससे मुँ मोड लेना कोई ठीक समाधान नहीं है अब सवाल ये है कि ऐसी घटनाओं के लिए आप किसे जिम्मेदार मानें उन कुत्तों को जो गली महलों में आवारा गूंते रहते हैं लेकिन जरा आप अपने आप से एक सवाल पूछे इन में इस इन बेजुबान जानवरों की क्या गलती है उनको क्या मालूम बताई है बोल नहीं सकते कुछ नहीं कर सकते किसी कारण की वजह से ये हो रहा होगा ये जो man-animal conflict है इसका समाधान आप कुत्ते से चाह रहे हैं नहीं न इस समवेधन शील मुद्दे पर आगे बढ़ने से पहले आपको फिर एक बार बता दो पहले भी हमने एक कारिक्रम किया हुआ है जिसमें हमने ये बात सामने रखी है कि हम सब कुत्ता प्रेमी हैं जानवर प्रेमी हैं मैं खुद हूँ कुट्टा इतना प्यारा जीव है कि उनसे कभी किसी को नफरत नहीं हो सकती मान लीजे आप इनसान के विकास क्रम यानि की evolution में कुट्टे की बहुत खास जगह है क्योंकि कुट्टे से ज़्यादा वफादार साथी इनसान को नहीं मिल सकता भले ही कोई आपका साथ छोड़ दे आपका वफादार कुट्टा आपके साथ अंत तक वहीं रहता है बहुत सारे ऐसे भी प्रकरण हुए हैं आप तमाम स्टोरी सुनेंगे किसी को कुट्टे को बहुत दूर छोड़ाए वो पैदल दिनों दिन चल करके वापस आ गया या रात में सब लोग सो गए एक कुट्टा जगा हुआ है आपके इंतजार में यह सब होता है तो फिर ऐसा क्यों हो रहा है कि आए दिन देश में कभी किसी सोसाइटी कभी किसी कस्बे में ऐसी तस्वीरें आती हैं जिससे पता लगता है कि आवारा या पालतू कुट्टों के काटने से लोग घायल होए हैं और मर भी गए हैं कमजोर लोग, बच्चे, महिलाएं, बूढ़े आवारा या पालतू कुट्टों की हिंसा के शिकार जादा हो जाती है अगर आप ठीक से देखें तो कुट्टों के काटने से जुड़ी इन घटनाओं के लिए कुट्टे जिम्मेदार नहीं हैं उनको ब्लेम करना गलत तरीका है उनसे घ्रिणा रखना गलत सल्यूचिए ये समाधान नहीं हो सकता जैसे कि मैंने बताया कुट्टा इनसान का सबसे वफादार साथी रहा है ये उसकी बेसिक फित्रत है उसकी आँखों में एक मासूमियत दिखती है मुझे मेरी बात अगर आपको बनावटी लग रही है तो आप देखी अपने आप आपको एहसास हो जाए इसी वज़ा से समाज दो धड़ों में बटा हुआ है एक जो ये मानने को तैयार नहीं है कि कुट्टा प्यारा हो सकता है उनको कुट्टे से नफरत हो गई है और एक दूसरा जिनको कुट्टे की इतनी महबबत है कि वो ये मानने को तयार नहीं है कि कुत्ता अटैक भी कर सकता है ये दोनों ही लोग अपनी अपनी परिस्थितियों के हिसाब से रियाक्ट कर रहे है सच्चाई इसके बीच में है जैसे कि हमेशा रहती है सेंटर में मध्यम मार कर रहे है कुत्ते अटैक भी कर रहे हैं और ये कुत्तों की फित्रत भी नहीं है और ये उनकी गलती नहीं है समाधान हमको ढूंगे एक मासून जानवर हिंसक कैसे हो जाता है और इसका जिम्मेदार कौन है कहीं हम ही तो नहीं है इस पर करेंगे बाद लेकिन पहले कुछ आखनों पर निगार डाल लेते हैं दुनिया में सबसे ज़्यादा आवारा कुत्ते अपने भारत में है एक ताजा अनुमान के मताबिक भारत में 6 करोड 20 लाख आवारा कुत्ते हैं आप सोचिए इतने तो हमारे हाँ राज्यों की आबादी नहीं है इतने आवारा कुत्ते हैं कुत्तों के काटने से होने वाली बीमारी रेबीस से सबसे ज़्यादा मामले भारत में ही हाते हैं भारत में रेबीस के 97% मामले कुत्तों के काटने से ही होते हैं 2021 में भारत में जानवरों द्वारा काटने के 17,00,000 से ज़ादा केस सामने आए, जिन में सबसे अधिक कुट्टों द्वारा काटने के थे और ये वो आंकडें जो रेजिस्टर हो गए. सोचे जो इतने नहीं होएं होंगे वो कितना जादा होगा, अमोमन वो बहुत जादा होता हूँ. मैं एक ऐसे रफ अनुमान नहीं लगाना चाहता हूँ क्यूंकि आंकडें नहीं हैं। 2022 के पहले सात महीने में 14.5 लाग केस सामने आएं। भारत में कुट्टों द्वारा काटे जाने की घटनाएं बढ़ने पर पशु कल्यान बोर्ड ने दिसंबर 2022 में एक प्रेस बयान जारी की। इसके मुताबिक आवारा कुट्टों की तादाद पर काबू पाने के लिए केंदर सरकार ने 2001 में एनिमल बर्थ कंट्रोल डॉग रूल तयार किया था यानि की A, B, C कानून। कब आया था? 2001. सोचे कितनी पुरानी बाद, 22 साल हो गए इस बात को। जिसे लागू करने की जिम्मेदारी स्थानिय प्रशासन की थी। अब आप समझ रहे हैं मैं कहां कहां इशारा कर रहा हूँ। बहुत आसान है कुत्ते से घ्रिणा करना, कि कुत्ते को मार भगाओ, मेरी कॉलनी में एक भी कुत्ता मेरी आखों के सामने नजर ना आए, कैसे हो सकता है? मैं एनिमल कॉन्फिक्ट है ये तो, समस्या का समाधान हमें ढूंडना है, समाधान था, 22 साल हो गए, क्या स्थानिय प्रशासन अपना काम कर रहा है, अब ये जो अनिमल बर्थ कंट्रोल कानून था, इसके तहट आवारा कुत्तों की तादाद बढ़ने से रोकने के लिए, उनके बंध्या करन, उनके एंटी रेबीस ठीका करन, इन सब चीजों पर जोर दिया जाना चाहिए, कुत्ते की एव हुआ, नहीं, क्या इसके लिए जिम्मेदार कुत्ते हैं, नहीं, प्रशासन, लेकिन ये देखा गया है कि इस नियम पर नगर निगम या नगर पालिकाएं बिलकुल ठीक से अमल नहीं करते हैं,